ज्रोप औल कॉइंडाव डर्थ, हर तरह की गंदगी गिरा दो वन डेग अफार्मर्स ओक्षन पेल इंटू दा वेल एक दीन एक किसान का बेल कुए में गिर गया फार्मर्स तू पूलिड आउट बट इवन अफ़र त्राइँग वर आवर्स एक सेन वस अबल तू गेट आउट अवड दू वेल चिसान ने उसे बाहर निकालने का प्रयास किया लेकिन घंटो प्रयास करने की बाद भी बेल वेल से नहीं निकल सकता था अखिर किसान थक गया था और यह जयदा काम के भी नहीं था तो किसान ने सोचा कि वह उस बेल को उसी कोय में गाड दे अगर वह उसे वही छोड भी दे तो वह वैसे भी भोग से मर जाएका पामर लुक्ट अरॉड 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 देखा तो चारो और काफी की चर था सो फावडा लिया और कुए के अंदर मिट्टी डालने लगा जैसे ही बेल को पता चला कि क्या हो रहा है वो विलाप करने लगा पिसान बेल का विलाप सुनकर भी वे में बेल पर मिट्टी डालता रहा है कुछ देर बाद बेल शांत होक है और किसान को उसके रोने की आवाज सुनाई नहीं थी फार्मर थोट तो हिमसर्फ दाथ में बेल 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 बहुश हो गया और कुछ धकने के लिए वा मिट्टी फेकता रहा कुछ धिरवाद किसान ने कोई में देखा और उसे आच्छे रहुआ कि बेल कोई के किनारे तक पहुच गया है और कोई के किनारे तक पहुचने में सक्षन भी है और कोई में बेल बेल आच्छे वा में देखा कि उस पर सेके गया हर तावड के लिए खाड़ वा पहुच देखा कि दो में देखा और अच्छे रहां कि दो में पहुच गया है। के साथ, बेल ने शांती से उसे अपने पीट से हिला कर नीचे फिका और थोड़ा-थोड़ा करके वह अपनी उपर ठेकी गई मिटी के सहारे उपर के और चड़ रहा था. अट लास्ट, विट कंटिनियूस इफोर्ट, ऑक्षेन केम आउड और रहन अवे. अर्क में लगातार प्रयांस करने की बाद, बेल क्वेर से बाहर निकलाय और भाग गया. नॉरल, in your life, you will meet lots of people who will try to put you down in one or other way. Mud will be thrown on you in many ways to prevent you from presiding. नैतिक शिक्षा आप अपने जीवन में बहुत से ऐसे इन लोगों से मिलेंगे, जो आपको किसी ना किसी तरह से नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे. तुम्हें आगे बढ़ने से रोकने के लिए हैं, कई तरीकों से तुम पर कीचर उछानेंगे. In such a situation, instead of feeling discouraged, you have to drop all kind of dirt thrown at you with courage and learn from it. Make it a ladder without sacrificing your ideals and keep moving forward with positivity. ऐसे में आपको निराश होने की बजाएं, अपनी उपर फेकी गई हर तरह की गंदगी को साहस के साथ गिराना होगा, और उससे सीखना होगा. अपने आदर्शो का त्याक किये बिना इसे सीड़ी बनाएं और सकारात्मक्ता के साथ आगे बढ़ते रहें. Sometimes, when things are falling apart, they may actually be falling into right place. कभी-कभी जब चीज़ें अलग हो रही होती हैं, तो हो सकता है कि वे वास्तव में सही जगा पर घिर रही हो.